हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, आज मैं आपको reasoning में घड़ी पढ़ाऊंगा, ठीक है। और घड़ी से रिलेटेड सभी प्रकार के एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, चाहे वो एसएससी हो, यूपीएससी हो या आपका ट्रिपल एससी हो, ठीक है। कहीं भी आप देखेंगे हर एग्जाम में आपको क्लॉक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा। कभी एंगल पूछ लेता कि, और कभी प्रतिबिंब पूछ लेता, दर्पण में क्या इसका प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। फिर वाटर इमेज, घड़ी का यदि वाटर इमेज पूछ लेता है तो उसको कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, तो हमारे वीडियो पे आप लास्ट तक बने रहिए। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं क्लॉक, ठीक है। तो दोस्तों इसमें आप देख रहे हैं क्लॉक में, ठीक है, ये, ये आपके सामने एक घड़ी है, ठीक है। घड़ी में क्या क्या होता है ये आप देखिए। ये आपकी जो होती है बड़ी वाली सुई, ये इसको कहते हैं सेकंड की सुई, ठीक है। और ये होती है मिनट की सुई, और ये जो छोटी वाली है वो कौन सी होती है, घंटे की, मतलब आवर। इसको कहते हैं आवर हैंड, इसको कहते हैं सेकंड हैंड और इसको कहते हैं मिनट हैंड, ठीक है। तो ये आपकी घड़ी का इतने पार्ट होते हैं, ठीक है। घड़ी में कौन कौन सी सुइयां होती हैं, एक तो सेकंड की होती है, एक मिनट की होती है और एक घंटे की होती है। तो यदि हम इसमें देखते हैं कि सेकंड की सुई आपका यहाँ से चलती है, ठीक है, मान लीजिए बारह से चलती है और चलते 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 पूरा यहाँ तक आ जाती है, ठीक है, बारह पे ही आती है। तो कितने एंगल बनाएगी, कितने डिग्री की दूरी तय करती है, ठीक है। फिर आप देखिए इसमें ये घंटे की सुई है, मान लीजिए घंटे की सुई यहाँ पे है बारह पे और ये भी चल रही है, तो ये कितने घंटा चलती है, ये पूरा आपको चलती है बारह घंटे, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, छह घंटे, सात घंटे, तो ऐसे करके बारह घंटा। जब ये बारह घंटे में घंटे की सुई द्वारा तीन सौ साठ डिग्री कितने, तो बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री घूमेगी घंटे की सुई, ठीक है। मिनट की सुई देखिए, एक, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट ऐसे करके, तो मिनट वाली सुई जब घूमेगी तो एक घंटे में साठ, तीन सौ साठ डिग्री घूमती है। मिनट की सुई कितने, एक घंटे में तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। ऐसे ही सेकंड की सुई एक मिनट में, ठीक है, एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री का दूरी तय करती है, ठीक है, तीन सौ साठ डिग्री की दूरी तय करती है। समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं सेकंड की सुई के बारे में कि सेकंड की सुई क्या होता है, ठीक है, इसमें क्या क्या होता है, क्या क्या हमको जानना चाहिए। तो इसको कहते हैं इंग्लिश में हम सेकंड हैंड, ठीक है, सेकंड हैंड। अब इसमें देखिए साठ सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है, अब यहाँ पे देखिए 60 सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय की गई दूरी, मतलब 60 सेकंड मतलब कि 12 से स्टार्ट होती है तो 12 पे जब पहुंचती है तो 60 सेकंड हो जाता है, ठीक है। तो 60 सेकंड मतलब एक मिनट, ठीक है। तो एक मिनट में 360 डिग्री, मतलब सेकंड की सुई सेकंड 60 सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय की गई दूरी कितना होता है, 360 डिग्री होता है, ठीक है। इसलिए एक सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय की गई दूरी, एक सेकंड की जब बात करेगा तो ये 60 जो होगा इससे भाग हो जाएगा, मतलब 360 डिग्री जो है इसको हम 60 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, एक सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय की गई दूरी, तो ये हम काट देंगे तो कितना हो जाएगा, छः छः छत्तीस, ठीक है। ये काट देंगे और छः छः छत्तीस मतलब हमारा कितना आ जाएगा, छः डिग्री आ जाएगा, ठीक है। यदि हमसे कोई एग्जाम में पूछ ले कि सेकंड की सुई एक सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय की गई दूरी, तो या तय किया गया कोण पूछ ले तो हम क्या हो जाएगा, 60 डिग्री, ठीक है। डिग्री में पूछेगा तो 6 डिग्री, ठीक है। अब इसमें देखिए, अतः एक सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय किया गया कोण तो क्या हो जाएगा हमारा, 6 डिग्री डिग्री। यह क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है डायरेक्टली, ठीक है। तो इसको आपको याद करना पड़ेगा, चाहे आप नोट्स बना लीजिए, ठीक है, चाहे याद करते हुए चलिए। तो अतः एक सेकंड में सेकंड की सुई द्वारा तय किया गया कोण क्या होगा हमारा, 6 डिग्री हो जाएगा। समझ में आ गया। आइए देखते हैं फिर मिनट की सुई, ठीक है, मिनट हैंड की बात करते हैं। तो अब हम बात करते हैं मिनट की सुई। मिनट की सुई को इंग्लिश में क्या कहते हैं, मिनट हैंड, ठीक है। मिनट हैंड में क्या क्या होता है आइए देखते हैं। अब देखिए 60 मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय की गई कुल दूरी कितना हो जाएगा। 60 मिनट मतलब पूरा जब चक्कर लगा लेगी तो 60 मिनट हो जाएगा मिनट की सुई द्वारा, तो मतलब एक घंटा कहा जाएगा। तो या तो इसको 60 मिनट कहा जाए या एक घंटे में मिनट की सुई द्वारा तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी, 360 डिग्री हो जाएगी। समझ में आ गया, 360 डिग्री, ठीक। अब बताइए एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी। तो एक मिनट की जब बात करेगा तो हम 360 और बटे 60 कर देंगे, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा, ये कट जाएगा छह छह छत्तीस, तो मतलब छह डिग्री जो होगा। तो मतलब कहा जाएगा एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय की गई दूरी जो होगा छह डिग्री होगा, ठीक है, एक मिनट में, समझ गए। अब देखिए, अतः एक सेकंड में, एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय किया गया कोण, कोण की जब बात करेगा, दूरी नहीं कोण की बात करेगा, तो वो कोण क्या हो जाएगा, यही हमारी दूरी जो होगी छह डिग्री, वही हमारा कोण हो जाएगा। यदि एग्जाम में डायरेक्टली आपसे पूछा जाए कि एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा, एक मिनट में मिनट की सुई द्वारा तय किया गया कोण, तो क्या हो जाएगा, छह डिग्री हो जाएगा। समझ में आ गया। आइए हम आवर हैंड की बात करते हैं। अब आवर हैंड मतलब घंटे की सुई को आवर हैंड कहते हैं, ठीक है। तो आवर हैंड के बारे में आइए चर्चा करते हैं। अब इसमें देखिए 12 घंटे में घंटे की सुई द्वारा तय की गई कुल दूरी कितना हो जाएगी, 360 डिग्री, ठीक है, 360 डिग्री होगा। घंटे की सुई 12 घंटे में घंटे की सुई द्वारा तय की गई दूरी 360 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब एक घंटे की बात करेंगे, एक घंटे में घंटे की सुई द्वारा तय की गई कुल दूरी कितना हो जाएगी, तो 360 बटे बारह हो जाएगा। इसको हम काटेंगे बारह तिहाई छत्तीस, तो हमारा क्या आ जाएगा 30 डिग्री, ठीक है। तो मतलब कि एक घंटे में घंटे की सुई द्वारा तय की गई दूरी कितना हो जाएगा हमारा 30 डिग्री, ठीक है, यहाँ पे 30 डिग्री होगा। अब क्या करेंगे, तो इसी में अब देखिए, अतः एक घंटे में घंटे की सुई द्वारा तय किया गया कोण, कोण क्या हो जाएगा, जो हमारी दूरी होती है 30 डिग्री, यही हमारा 30 डिग्री हो जाएगा कोण, ठीक है, 30 डिग्री एंगल, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये हो जाएगा। अब हम, अब इसी को हम एक घंटे की बात है तो इसको घंटे को हम क्या बना लेंगे, एक मिनट, 60 मिनट, तो 60 मिनट इसी को लिख सकते हैं ना, 60 मिनट, 60 मिनट में घंटे की सुई द्वारा तय किया गया कोण, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये 30 डिग्री। इसलिए एक मिनट की बात करेगा तो एक मिनट की बात जब करेगा तो ये क्या हो जाएगा 30 बटे साठ, और ये हो जाएगा वन बाई टू डिग्री, ठीक है, वन बाई टू ये कट जाएगा तो एक बटे दो हो जाएगा। तो अतः क्या हो गया कि घंटे की सुई मतलब एक मिनट में घंटे की सुई द्वारा तय किया गया कोण क्या हो जाएगा, आधा डिग्री हो जाएगा, ठीक है, एक बटे दो डिग्री। समझ में आ गया, समझ में आ गया होगा आपको कि एक मिनट में घंटे की सुई द्वारा तय किया गया कोण आधा डिग्री बनता है, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिए। अब बताइए कि एक मिनट में मिनट तथा घंटे के सुइयों के बीच अंतर कितना होगा, तो अंतर इसमें कैसे निकालेंगे बताइए। तो हम क्या होता है कि मिनट की, एक मिनट में मिनट की सुई कितनी दूरी तय करती है, 6 डिग्री, ठीक है, ये 6 डिग्री तय करती है। और एक मिनट में घंटे की सुई कितनी तय करती है, ये आधा डिग्री। इसी को हम कर देंगे तो छह दूनी बारह माइनस एक, तो क्या हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह बटे दो हो जाता है, ठीक है, यही ग्यारह बटे दो। अब ग्यारह बटे दो जो होगा इसको हम क्या लिख सकते हैं, पाँच सही एक बटे दो डिग्री, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो एक मिनट में मिनट तथा घंटे की सुई के बीच अंतर जो होता है ग्यारह बटे दो होता है। इसी से हमारा क्वेश्चन बनेगा। क्या बनेगा, जैसे कि मान लीजिए कि मिनट तथा घंटे के बीच कोण कैसे बनाना है, तो मिनट तथा घंटे के बीच कोण यदि पूछ ले, ठीक है, तो इसी टाइप से क्वेश्चन जो होगा, मान लीजिए एक क्वेश्चन आपको मैं बता दे रहा हूं, तो इसमें फार्मूला लगाया जाएगा, ठीक है। जैसे तीन क्वेश्चन है, तीन व चार, तीन व चार के बीच, नहीं, तीन बजकर चालीस मिनट, तीन बजकर चालीस मिनट की बात करता है, मान लीजिए तीन बजकर चालीस मिनट। तो इस टाइप का क्वेश्चन देखिए, यदि हमारा मान लीजिए ये है कि तीन बजकर चालीस मिनट के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, तो इसमें हम क्या फार्मूला लगाते हैं, इसमें हम लगाते हैं थर्टी इंटू एच और माइनस ग्यारह बटे दो इंटू एम, मतलब मिनट, ठीक है, ये हावर हो जाएगा, ये मिनट हो जाएगा। अब यहाँ पे हम तीस, ये हो गया हमारा फार्मूला, ठीक है, ये हो गया हमारा फार्मूला हो गया। अब इसी में हम क्या करेंगे, इसमें इस फार्मूले में हम इसको रख देंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। कैसे निकलेगा देखते हैं। तो तीस हो जाएगा यहाँ पे, तीस और गुणे एच आवर कितना है तीन और माइनस ग्यारह बटे दो और मिनट कितना है चालीस, ठीक है। अब इसको हम गुणा करेंगे तो तीन त्रिका नौ मतलब नब्बे, नब्बे ही तो होगा, तीन त्रिका नौ नब्बे और माइनस हो जाएगा दो, इससे को काट देंगे तो कितना हो जाएगा बीस बार में, ठीक है, बीस दुना चालीस और ग्यारह दुना बाईस मतलब दो सौ बीस हो जाएगा, ठीक है, ये दो सौ बीस हो गया। अब दो सौ बीस माइनस नब्बे कर देंगे, ठीक है, इसमें इसको इसमें से करें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इसको ऐसे कर देते हैं, मतलब जो भी आएगा हम उसको प्लस में ही लिखेंगे, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि जो भी लिखा जाएगा वो प्लस में ही रहेगा। तो 220 माइनस नब्बे कर देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा एक सौ, एक सौ तीस डिग्री, ठीक है, नौ तीन बारह, ठीक है, तो बारह में से तीन गया नौ, तो एक सौ तीस डिग्री जो होगा वो ही कोण बनेगा हमारा किसके बीच में, तीन और चा आठ, मतलब तीन सौ तीन बजकर चालीस मिनट। तो तीन बजकर चालीस मिनट कैसे बनता है, देखिए मान लीजिए ये हमारी वॉच है, ये हमारी वॉच हो गई, ठीक है। यहाँ पे हो गया बारह, ये हो गया हमारा तीन, ये हो गया हमारा छः, ये हो गया नौ, ठीक है। तो आठ इसका मतलब यहाँ पे होगा, आठ यहाँ पे होगा, सात यहाँ पे होगा, ठीक है। तो तीन बजकर चालीस मिनट जब होगा तो तीन से थोड़ा सा इधर होगी हमारी ये सुई, ठीक है, तीन और चार के बीच में होगी, और ये जो होगा वो आठ पे होगा। तो ये जो डिग्री बनेगा ये कितने डिग्री का कोण बनेगा, 130 डिग्री का, ठीक है। तो यहाँ पे ये 130 डिग्री का कोण बनाएगा, ठीक है। तो इसी फार्मूले को हम यूज करेंगे, ठीक है। ये आप नोट कर लीजिए, तीन मतलब कि इसका फार्मूला होता है तीन thirty into H minus eleven by two M, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला आगे। अब देखते हैं प्रति मिनट सुइयों का विचलन डिग्री में हमें कैसे पता चलेगा, ठीक है। प्रति मिनट, एक मिनट की बात कर रहा हूं, प्रति मिनट, तो एक मिनट में सेकंड की सुई कितनी डिग्री चलती है, तो 360 डिग्री प्रति मिनट, मतलब एक मिनट में 360 डिग्री सेकंड की सुई द्वारा 360 डिग्री की दूरी तय होती है, ठीक है। अब मिनट की सुई कितनी डिग्री तय करती है प्रति मिनट, एक मिनट में मिनट की सुई 6 डिग्री निकलती है प्रति मिनट, और घंटे की सुई आधा डिग्री प्रति मिनट, जो कि हम आगे निकाल चुके हैं। तो इसको आप नोट कर लीजिए, ये दिमाग में बैठा लीजिए, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाता है, ठीक है। डायरेक्टली पूछ लेगा कि सेकंड की सुई प्रति मिनट, प्रति मिनट सेकंड की सुई द्वारा तय किया गया कोण क्या हो जाएगा, ठीक है, तो 360 डिग्री। तो प्रति मिनट मिनट की सुई द्वारा तय किया गया कोण तो 6 डिग्री हो जाएगा। प्रति मिनट घंटे की सुई द्वारा तय किया गया कोण कितना हो जाएगा, आधा डिग्री हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं आगे। अब यहाँ पे हम देखते हैं संपाती। संपाती के बारे में क्या होता है, संपाती किसे कहते हैं। संपाती मतलब जीरो डिग्री या जीरो मिनट का अंतर या एक दूसरे के साथ। मतलब यहाँ पे देखिए एक वॉच हम बना रहे हैं, ठीक है, ये एक घड़ी है, ठीक है, घड़ी हो गई। यहाँ पे क्या करना है, ये हमारा बारह हो जाएगा, ये हो गया तीन, ये हो गया छः और ये हो गया हमारा नौ। अब संपाती कब होगा, जब यहाँ से मान लीजिए इस पे ये बड़ी सुई हो गई और इसी पे हमारी छोटी सुई हो जाएगी, ठीक है। ये दोनों सुई जब हमारी होगी या इसी पे सेकंड की भी सुई हो जाती है, तो तीनों जब एक सीध में हो जाएंगी तो उसे क्या कहते हैं हम, संपाती कहते हैं, मतलब जीरो डिग्री। इन दोनों के बीच में कितने डिग्री का कोण बनेगा, जीरो डिग्री कहेंगे। तो ये क्वेश्चन में पूछ लेता है कि, या पूछ लेगा कि मतलब तीन और चार के बीच में, ठीक है, तीन और चार बजे के बीच में कब एक दूसरे की साथ होंगी या जीरो मिनट का अंतर होगा, घंटे और सुई की मिनट के सुई के बीच में जीरो मिनट का अंतर कब होगा या जीरो डिग्री कब होगा या संपाती कब होंगे। तो इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है। तो इसको हम कैसे करते हैं, पहले तो हमको पता होना चाहिए कि कितने एक घंटे में, ठीक है, एक घंटे में ठीक, कितने बार सुई जो होती है संपाती होती है? एक बार, ठीक है। प्रत्येक घंटे में घंटा तथा मिनट की सुई एक बार मिलती हैं, ठीक है। यह स्थिति यह स्थिति दोनों सुइयों के बीच शून्य मिनट की दूरी होती है, ठीक है। तो शून्य मिनट की दूरी होती है। अब आइए, तो क्या हो जाएगा, प्रत्येक एक घंटे में एक बार होता है, प्रत्येक बारह घंटे में, तो प्रत्येक बारह घंटे में ग्यारह बार संपाती होती हैं। कितने बार होती हैं? ग्यारह बार संपाती होती हैं। क्यों ग्यारह बार होती हैं? देखिए यहाँ पे ग्यारह होता है और ग्यारह, और यहाँ पे होता है बारह, एक होता है, ठीक है। तो जब हम दो घंटे में एक बार ही होती है संपाति, कैसे देखते हैं, ग्यारह, जब ग्यारह और बारह के बीच में जब होगा तो ग्यारह और बारह के बीच में नहीं होगा, वो बारह बजे करेक्ट संपाति होगा, ठीक है। और बारह से एक के बीच में नहीं होगा संपाति, जब संपाति होगा तो सवा एक, मतलब एक बज के पाँच पाँच मिनट पे संपाति होगा, तो वो एक से दो के बीच में आ जाता है, ठीक है। तो इसलिए दो घंटे में एक ही बार होता है संपाति, बाकी सब में होता है संपाति, लेकिन यहाँ पे जो ग्यारह और एक के बीच में एक ही बार होता है, बारह बजे करेक्ट बारह बजे जो संपाति होता है, ठीक है। तो इसलिए कहा गया है प्रत्येक बारह घंटे में ग्यारह बार संपाति होती है, इसलिए प्रत्येक चौबीस घंटे में कितने बार होगा? चौबीस घंटे में, तो ये आपका चौबीस घंटे में कितना हो जाएगा? बाईस बार। कितने बार? बाईस बार आपका संपाति होती है, ठीक है। मतलब प्रत्येक चौबीस घंटे में जो है घंटे और मिनट के सुई कितने बार? बाईस बार। इसी को दुगना कर देंगे, वही हो जाएगा हमारा ग्यारह बार बारह घंटे में, तो चौबीस घंटे में कितना? बाईस बार हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं आगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं समकोण, मतलब दोनों सुई जो मिनट की सुई और घंटे की सुई समकोण कब बनाती है, मतलब 90 डिग्री की बात कर रहे हैं या 15 मिनट की दूरी, ठीक है। तो कैसे देखते हैं, आइए तो हम दो घड़ी बनाते हैं इसकी, ठीक है। दो घड़ी हम बना लेते हैं। ये हो गया हमारा बारह, ये हो गया हमारा तीन, ये हो गया हमारा छः, ये हो गया हमारा नौ, और ये हो गया, इसमें भी घड़ी बन गई हमारी ये, ठीक है। अब इसमें 90 डिग्री का कोण कब बनेगा बताइए, जब हमारा ये तीन पे होगी और ये छः पे होगी, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, 90 डिग्री का कोण बनेगा, ठीक है। समझ में आ गया। अब 90 डिग्री का कोण ये हो गया, और एक बार कब बनेगी, जब ऐसे होगा, ठीक है।
समझ में आ गया? तो ये होगा हमारा 90 डिग्री का कोण। मतलब देखा जाए तो हमारा देखिए एक तो तीन बजे बन रहा है और एक साढ़े तीन बजे, ठीक है। मतलब इसमें कितनी दूरी का है, पांच मिनट, पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, तो ये पंद्रह मिनट की दूरी हो गई। यहाँ पे देखिए पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट की दूरी हो गई, ठीक है। तो मतलब जब भी ये समकोण बनाएंगे तो कितनी दूरी रहेगी, पंद्रह मिनट का अंतर रहेगा केवल, ठीक है। तो ये आइए देखते हैं। तो प्रत्येक बारह घंटे में घंटे तथा मिनट की सुइयां जो है बाईस बार समकोण बनाती हैं, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। ठीक है, एक घंटे में दो बार तो बारह घंटे में बाईस बार, ठीक है। और चौबीस घंटे की बात करें, प्रत्येक चौबीस घंटे में, ठीक है, घंटे तथा मिनट की सुइयां कितनी बार बनाएंगी, चौवालीस बार बनाएंगी। कितनी बार, चौवालीस बार समकोण बनाती हैं। तो बारह घंटे में हमारा बाईस बार हो जाएगा, ठीक है, बारह घंटे में बाईस बार, और चौबीस घंटे में हमारा कितना होगा, चौवालीस बार समकोण बनाती हैं। यदि यही क्वेश्चन पूछ लेता है कि बारह घंटे में घंटे तथा मिनट की सुइयां कितने बार समकोण बनाती हैं, ये पूछता है, तो एक घंटे में दो बार बनाती हैं, और यदि बारह घंटे की बात करें तो हमारा बाईस बार हो जाएगा, और चौबीस घंटे की बात करता है तो चौवालीस बार। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। आइए देखते हैं आगे। अब हम बात करेंगे विपरीत। विपरीत मतलब एक दूसरे की सीध में, या तीस मिनट की दूरी कहा जाएगा, या आपको एक सौ अस्सी डिग्री की बात करेगा, या सीधी रेखा की बात करेगा। मतलब कि हमारा जो कि एक घड़ी है, ये देखिए घड़ी हम बना रहे हैं, ये घड़ी हमारी बन गई बारह, तीन, छः और नौ, ठीक है, ये हमारी घड़ी बन गई। यहाँ पे जो कि सुई है इसमें क्या कह रहा है, विपरीत, मतलब मान लीजिए ये यहाँ पे है तीन पे, तो ये आपका बड़ी सुई जो होगी वो नौ पे हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा विपरीत हो गया। तो अब विपरीत में कितने डिग्री का कोण बनता है, ये देखिए तीस, इसमें मिनट की दूरी पूछे तो कितने मिनट की, ये आपका पंद्रह मिनट ये हो गया और पंद्रह मिनट ये, मतलब तीस, ये आधा घंटे की, मतलब तीस मिनट की दूरी होती है पूरा, मतलब एक सौ अस्सी डिग्री कहा जाएगा इसको। डिग्री में बात करेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री, और मिनट की बात करेंगे तो आपका आधा घंटा मतलब तीस मिनट की दूरी होती है। जब सीधी रेखा में होती है तो आधे घंटे की दूरी होती है, ठीक है। तो आइए हम इसमें देखते हैं। यहाँ पे देखिए प्रत्येक बारह घंटे में घंटे तथा मिनट की सुई जो होगी ग्यारह बार विपरीत होगी, ग्यारह बार विपरीत होगी, ठीक है। कितने बार, ग्यारह बार होगी। और क्या कह रहा है, प्रत्येक 24 घंटे की बात करेगा, 24 घंटे में, ठीक है, घंटे तथा मिनट की सुई कितनी बार होगी, 22 बार। तो 22 बार हमारा विपरीत भी होती है और 22 बार संपाती होती है। ये आपको दिमाग में, ठीक है, आपको दिमाग में बैठाना है कि हमारी जो है घंटे की सुई और मिनट की सुई 22 बार, मतलब 11 बार 11 बार दोनों संपाती होती हैं और विपरीत होती हैं। 11 बार संपाती भी होगी और 11 बार ही हमारा विपरीत भी होगी। और 24 घंटे में 22 बार संपाती होगी और 22 बार ही विपरीत होगी। लेकिन समकोण की जब बात करेगा तो दुगना हो जाएगा, 11 बार के जगह पे वो 22 बार हो जाएगा और 22 के जगह पे 44 हो जाएगा। ये हमें आपके दिमाग में बैठा लेना है, ठीक है। आइए देखते हैं, अब एक टॉपिक और बचा है, इसमें देखते हैं घड़ी का दर्पण प्रतिबिंब और जल प्रतिबिंब दोनों की हम बात करते हैं, ठीक है। तो यदि हम एक घड़ी हम यहाँ पे बना लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे हम दर्पण बना लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आपका एक घड़ी ये हो गया, ठीक है, ये आपका 12 हो गया, ये आपका 6 हो गया, ये आपका 3 हो गया, ये आपका 9 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, 12 और 6 तो वैसे ही रहेगा, ठीक है, 12 यहीं पे रहेगा और 6 यहीं पे रहेगा, लेकिन यहाँ पे 3 हो जाएगा, यहाँ पे 9 हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा, प्रतिबिंब हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मान लीजिए इसमें हम 3 बजा रहे हैं, ठीक है, इसमें हम 3 बजा रहे हैं, तो यहाँ पे 3 कैसे बजेगा, ऐसे बजेगा, तो ये हमारा 9 की तरह दिखेगा, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाता है, दर्पण, दर्पण प्रतिबिंब में हमारा ये बनता है, ठीक है, ये ऐसे ही तो बनेगा हमारा, तो यहाँ पे तो ये 9 हो जाता है, ये 3 हो जाता है। तो यदि हम घड़ी को देखेंगे तो यहाँ 9 होता है, तो हम यार इसमें यदि 3 बज रहा है तो हमारा दर्पण में कितने बजेगा, 9 बजेगा। तो ये भी हमको दिमाग में बैठाना है, ठीक है। ये तो दर्पण प्रतिबिंब होता है, लेकिन इसमें टाइम निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तो कोई भी टाइम दिया हो, समय दिया हो, मान लीजिए तीन बज के दस मिनट मान लीजिए दिया है, ठीक है, एग्जाम्पल, इसको कैसे निकालना है ये हम आपको तरीका बताए रहे हैं, ठीक है। तो मान लीजिए तीन बजकर दस मिनट है, तीन बजकर दस मिनट है, तो इसका हम दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा, तीन बजकर दस मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा, ठीक है।
तो कैसे हम निकालेंगे दर्पण प्रतिबिंब, इसको सिखा दे रहे हैं हम आपको, हमेशा ये आपको काम लगेगा डायरेक्टली निकालने के लिए, ठीक है, दर्पण में देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसको हम ग्यारह बजकर साठ मिनट से घटा देंगे, हमेशा ग्यारह बज के साठ मिनट, क्योंकि देखिए पूरा घंटा बारह होता है तो हम बारह से साठ नहीं घटा पाएंगे ना, बारह करेंगे तो जीरो जीरो करेंगे तो वही चीज हम लिख दिए ग्यारह साठ, तो इसको घटाने में आसानी हो जाती है। तो इसको घटाएंगे तो हम क्या घटाएंगे, तीन बजकर दस मिनट। तो जब हम तीन बजकर दस मिनट घटाएंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा, मिनट से मिनट घट गया पचास, और ग्यारह में से तीन गई आठ। तो ये हमारा दर्पण प्रतिबिंब जो बनेगा ग्यारह बजकर साठ मिनट, वो तीन बजकर दस मिनट को हम आठ बजकर पचास मिनट कहेंगे दर्पण में, ठीक है। दर्पण में हम क्या कहेंगे, आठ बजकर पचास मिनट। यदि घड़ी में तीन बजकर दस मिनट हो रही हैं तो दर्पण प्रतिबिंब में आठ बजकर पचास मिनट होगा, ठीक है, समझ में आ गया। आइए अब हम बात कर लेते हैं जल प्रतिबिंब के बारे में। अब आइए हम बात करते हैं घड़ी का जल प्रतिबिंब मतलब वाटर इमेज। घड़ी का वाटर इमेज पूछता है क्वेश्चन, ठीक है, कि यदि घड़ी में दस बज के दस मिनट या दस बज के बीस मिनट या दस बज के पंद्रह मिनट हो रही हैं तो वाटर इमेज में क्या होगा टाइम, ठीक है, ये पूछ लेता है। तो कैसे निकालेंगे ये हम देखेंगे। ये मान लीजिए हमारा जो वाटर इमेज है, यदि हम इसमें तीन बजा रहे हैं, ठीक है, वाटर इमेज में हम यदि हमारे वास्तविक घड़ी में तीन बज रहा है तो वाटर इमेज में क्या बजेगा बताइए। तो वाटर इमेज में हमारा साढ़े तीन हो जाएगा, साढ़े तीन हो जाएगा। ये वाटर इमेज ही तो होगा हमारा, वाटर इमेज में साढ़े तीन हो जाएगा। तो हम इसको निकालेंगे कैसे, मान लीजिए सपोज करिए, ठीक है, एग्जाम्पल में एक एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल में मान लीजिए दो बजकर, ठीक है, दो बजकर चालीस मिनट है, दो बजकर पंद्रह मिनट, मान लीजिए दो बजकर पंद्रह मिनट है, दो बजकर पंद्रह मिनट है, इसका जल प्रतिबिंब क्या होगा, जल प्रतिबिंब क्या होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इस टाइप का क्वेश्चन जब निकालेंगे तो हम ध्यान देंगे कि हमेशा इसमें हम किससे घटाएंगे, तो अट्ठारह तीस से घटाएंगे, अट्ठारह तीस से ही माइनस करना है। उसमें हमें ग्यारह साठ से भाग करना था, इसमें हमें अट्ठारह तीस से ही माइनस करना है। तो अट्ठारह तीस माइनस दो बज के पंद्रह मिनट कर देंगे, तो हमारा दो बज के पंद्रह मिनट जब करेंगे तो ये अट्ठारह में से दो जाएगा, कितना हो जाएगा हमारा, यहाँ से पहले घटा लेते हैं तो तीस में से पंद्रह जाएगा, कितना हो जाएगा, तीस में से पंद्रह जाएगा तो हमारा पंद्रह बचेगा, ठीक है। और ये हमारा अट्ठारह में से दो जाएगा तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह में से दो जाएगा तो सोलह, सोलह दो अट्ठारह, तो इसको हम क्या कहेंगे, सोलह बजकर पंद्रह मिनट, ठीक है। तो यह हम इसको लिख सकते हैं, यदि दो बज के पंद्रह मिनट पूछ रहा है तो इसका जो जल प्रतिबिंब बनेगा ये इसको हम सोलह को चार कह सकते हैं, ठीक है। चार बजकर, चार बजकर पंद्रह मिनट, चार बजकर पंद्रह मिनट हम कहेंगे। कैसे कहेंगे ये देख लेते हैं। मान लीजिए दो बज के पंद्रह मिनट यहाँ पे कैसे बनेगा, यहाँ पे ये होगा, ये दो होगा तो दो बज के पंद्रह मिनट ऐसे होगा, तो वाटर इमेज में ऐसे हो जाएगा, ठीक है। बस तो हमारा क्या हो जाएगा, चार बज के पंद्रह मिनट हो जाएगा, ठीक। तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा चार बज के पंद्रह, मतलब ये जो सोलह है ये हम चौबीस घंटे का देखते हैं तो सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, चार लिख सकते हैं, ठीक है। सोलह को हम क्या पढ़ेंगे, चार बजकर पंद्रह मिनट, या सोलह बज के पंद्रह मिनट का है या चार बज के पंद्रह मिनट, आंसर में जो हो वही आप टिक कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है। नेक्स्ट वीडियो में मैं इससे रिलेटेड जितने भी सारे क्वेश्चन होते हैं, टफ से टफ क्वेश्चन, या आपको हर टाइप के क्वेश्चन लेके आऊँगा। थैंक यू फ्रेंड्स। यदि आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा हो, हमारी मेहनत अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ हमारी मेहनत को आप लाइक ज़रूर करिए, ठीक है। Thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।